pmc hindi से जुड़े लेटेस्ट अपडेट्स पाने के लिए हमें सोशल मीडिया पर फॉलो करें।
नमस्कार दोस्तों, pmc hindi के खास कार्यक्रम Aatma Ki Yatra में आप सभी का स्वागत है। कोई भी आत्मा धरती पर आती है तो शरीर के माध्यम से वो माता-पिता से, समाज से, परिवारजनों से कुछ ना कुछ सीखती है, जिससे कि वो जीवन में बहुत उत्सव के रूप में भी मनाती है और कभी-कभी परेशानियों का सामना भी करती है। उन परेशानियों से कैसे वो बाहर निकले उसके लिए एक नया रास्ता ढूंढने की कोशिश करती है। तो चलिए आज हम मिलते हैं senior pyramid master Vidushi Bubna ji से, जो कि स्पिरिचुअल टैबलेट्स की डायरेक्टर भी हैं और पिछले 12 साल से ध्यान कर रही हैं और दिल्ली में रहती हैं। उन्होंने समाज के अंदर इतनी छोटी सी उम्र में खुद भी ध्यान सीखा, अपनी सभी परेशानियों को दूर करा, समझा और अब वो सेवा के रूप में भी आगे लोगों को भी ध्यान सिखा रही हैं और उनकी कंसल्टेशन भी करती हैं। तो चलिए समय ना गवाते हुए उनसे मिलते हैं। स्वागत है विदुषी जी आपका Aatma Ki Yatra कार्यक्रम में।
नमस्कार। नमस्ते मैम।
विदुषी जी, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि इस शरीर के माध्यम से हमने इस धरती पर जन्म लिया। आत्मा का जो नया रूप होता है इस शरीर के माध्यम से सीखने समझने के लिए वो आती है। तो हम ये जानना चाहते हैं कि आपका जन्म किस परिवार में हुआ, माता-पिता के बारे में, अपने परिवारजनों के बारे में, और बचपन कैसा था।
मेरा जन्म एक संयुक्त परिवार में हुआ था, जो हमेशा प्रगति के लिए कुछ सीखने के लिए तैयार हो। अ, मेरे ग्रैंड पेरेंट्स मेरे अ, साथ रहते थे, उनके साथ ख़ास तौर से दादाजी के साथ बहुत ही अनोखा रिश्ता था। और जो मेरे माता-पिता हैं, अ, मेरे फादर नरेश चंद गुप्ता और मेरी माताजी दया गुप्ता। अ, पापा हमेशा एक सर्विस क्लास से हैं हम लोग, तो पापा को जॉब करते हुए सुबह अर्ली मॉर्निंग उठना, अ, ऑफिस जाना, लेट नाइट आना, वो उनका शेड्यूल था। मदर का वही कि घर की टेक केयर करना, ये सब। हम चार बहनें हैं, मैं सबसे छोटी हूँ, तो बहनों में बहुत ज़्यादा लाडली और हर इच्छा को अ, बस बोलना और वो पूरा हो जाना, क्योंकि मेरे और मेरी सिस्टर्स के बीच में अ, एक बहन वाला रिश्ता कम और एक माँ-बेटी का ज़्यादा था। मेरे पेरेंट्स काफ़ी ओल्ड थे क्योंकि मैं उनकी ओल्ड एज में मेरा जन्म हुआ था, तो उनके साथ एक अलग रिश्ता था। समय के साथ एक बॉन्डिंग डिफरेंट हुई और सिस्टर्स के साथ बॉन्डिंग डिफरेंट हुई। बहुत छोटी थी जब उनकी शादी हो गई, तो उनका ये होता था कि हम जब भी आएँ तो उसकी जो-जो चीज़ें हैं वो पूरी करना, बड़ी दोनों सिस्टर्स का बहुत ज़्यादा था। उनसे तो बिल्कुल ही एक माँ की तरह, और आज भी वो प्यार भी करती हैं, डांटती भी है, बिल्कुल एक माँ की तरह। तो पापा और मम्मी के साथ ये था कि पापा सर्विस में थे तो पापा अ, दीदियों की तो शादियाँ हो गई, लेकिन मेरे से एक ऐसा था कि एक डिफरेंट बॉन्डिंग थी उनके साथ कि हर चीज़ को एक ऐसे कि आप फ्यूचर में कुछ बनो, कुछ करो। मम्मी को ये होता था कि अ, मम्मी की Education उस टाइम पीरियड में वो ग्रेजुएट थी, अ, वो टीचिंग कोर्स उन्होंने किया हुआ था, लेकिन घर की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ की वजह से कभी काम नहीं किया, जॉब नहीं कर पाई पूरी उससे कि भाई पूरे परिवार को उन्हें संभालना है। तो उनकी मेरे लिए बड़ी इच्छा थी कि तू बड़ी होके कुछ कुछ करना, कुछ बनना, ऐसे ही नहीं कि शादी तो एक एक चीज़ है, लेकिन कुछ करना। तो एक बचपन से जैसे एक सीड मेरे अंदर हमेशा कि बड़े होके कुछ बनना है, कुछ करना है, तो वो वहाँ से शुरुआत मेरी हुई। अ, मैं मेरे को क्लिप फ्लिप है तो ये मेरी लाइफ का एक चैलेंज था जो फैमिली में किसी को नहीं पता था कि मेरे को ये चैलेंज मेरे स्कूल में बहुत ज़्यादा रहता है, क्योंकि
इस चैलेंज को आप थोड़ा सा हल्का सा एक्सप्लेन करेंगे कि क्या है चैलेंज ये?
अ, पहला चैलेंज ये था कि जब मैं बहुत छोटी थी तो जैसे सिलेक्शंस होते थे किसी डांस प्रोग्राम में या प्ले में, तो मेरे को फर्स्ट उसमें कंसीडर किया जाता था, लेकिन जब मुझे बुलाया जाता था तो मुझे नहीं समझ में आता था कि मुझे क्यों मना कर दिया गया। बाद में आता नहीं, नेक्स्ट टाइम में आपको देंगे। पहले छोटी थी तो मुझे लगता था कि मैं शायद अच्छा नहीं कर किया मैंने, मैंने डांस अच्छा नहीं किया, मुझे डांस का, म्यूज़िक का, आर्ट का बहुत शौक था। तो मुझे लगा कि शायद मैं अच्छी तरह से डांस नहीं किया या मैं एक्ट अच्छा नहीं किया, इसलिए मुझे अ, नहीं लिया। तो जब जो जाता था मैं उसे पूछती थी, तुम्हें आज क्या सिखाया, तुम्हारे डायलॉग्स क्या हैं, तो उनकी हेल्प मैं करती थी। लेकिन मुझे ये लगता मेरे को तो अच्छे से याद हो रहा है। फिर जैसे जैसे समय बीता तो रियलाइजेशन हो क्योंकि क्लास में ये बातें शुरू हुई कि देखने में ये कैसी लगती है, इसका फेस कैसा है, अ, ये अजीब लगती है। तो बहुत छोटी थी, घर में ऐसा कुछ भी नहीं था। स्कूल में ये सोसाइटी में एक तरीके से मुझे फ़ील हो रहा था, तो मेरे को धीरे-धीरे समझ में आया कि शायद मेरा रिजेक्शन इसकी वजह से होता है और ये चीज़ मेरी अ, मैं कह सकती हूँ लॉन्ग टर्म पूरी स्कूलिंग मेरे को ये फेस किया। बच्चों का पीछे से मज़ाक करना, जब फ्रेंड्स ग्रुप हुआ तो बताते थे कि तेरे बारे में ऐसा, तू जाके कुछ बोलती क्यों नहीं? लेकिन अ, बोलना दूर, धीरे-धीरे मैंने अपना एक शेल क्रिएट कर लिया और जो बच्चा बचपन में घबराता था, खेलता था, लेकिन वो धीरे-धीरे इतना रिज़र्व होता चला गया कि किसी को पता ही नहीं चला कि ये क्लास में आता भी है, तो अगर टीचर खड़ा कर देती थी तो मेरे हाथ पैर फूलने लगते थे कि अ, मैं अगर कुछ बोलूँगी तो कोई क्या सोचेगा, क्या बोलेगा, तो मैं कैसे बोलूँ, कैसे करूँ?
खेलने
अ, कहीं पार्टिसिपेट करना है तो मैं कभी नाम ही नहीं देती थी, क्योंकि बड़ी क्लासेस में तो है कि आपको नाम देना है। पहले टीचर्स करती थी जब हम छोटे थे तो बड़ी क्लासेस में नाम देना होता था, तो मैंने नाम देना ही छोड़ दिया। सिर्फ मुझे अच्छे से याद है, मैंने अपने पूरे लाइफ टाइम में स्कूल के 2 बार पार्टिसिपेट किया। एक बार म्यूज़िक में हमें ग्रुप सॉन्ग का था, तब किया था और ए, वो भी मैं बड़ी सीनियर क्लास में ही आ गई थी। तो सर ने सबका सुना तो उनका कि नहीं मैं मेरे को बड़ा हुआ नहीं, नहीं मैं कहते नहीं तुम गा सकती हो, तुम्हारी आवाज़ अच्छी है, गाओ, मैं चाहता हूँ कि तुम करो। तो अ, मैं स्टेज पे बैठ गई, ग्रुप में थी, जब हमारे ग्रुप में ऐसा नहीं था सबको इकट्ठे गाना है, टर्न बाय टर्न अ, हमारी चांस आना था। जब मेरा चांस आया तो मैं इतनी ब्लैंक हो गई कि मुझे सर हारमोनियम प्ले कर रहे हैं और मुझे वो सुनाई नहीं दिया। तो मेरे साथ में जो थी मेरी अ, फ्रेंड्स, उन्होंने गाना शुरू किया तो मेरे को समझ में आया कि सर शायद प्ले कर रहे हैं, मुझे पिकअप करना है। मैं एकदम जैसे अवेयरनेस में आ गई। तो वो मेरे को और वो कि मैं तो कर ही नहीं सकती हूँ, वो और ज़्यादा मुझे अ, वो करा। तो बस एक बार पार्टिसिपेट और किया था, अ, वहाँ भी सिंगिंग का ही था, डांस का नहीं था, तो वो कर लिया। उसमें मैंने पहले ही बोल दिया था कि मेरे को सेंटर में मत खड़ा करना, मैं बिल्कुल साइड में खड़ी होंगी, खबरदार किसी ने मुझे सेंटर में खड़ा करा तो मैं बिल्कुल कॉर्नर में जाके खड़ी होंगी। तो मैं बिल्कुल कॉर्नर में ही मेरा वो था, वहाँ पे बस एक दो परफॉर्मेंस, दो बार मैंने पार्टिसिपेट किया इस तरीके से।
तो आपके जीवन के अंदर जैसे मतलब बड़े होते तक भी स्कूलिंग के टाइम पे भी आपको ये दिक्कत आ रही थी, ठीक है?
हाँ, ये चीज़ करता था।
इसका आ, इसका मेन कारण आ, आपको समझ आई थी तब क्योंकि कुछ हमेशा जब भी कोई है उसके पीछे कोई ना कोई कारण तो होता ही है।
उस समय तो मेरे को एक ही चीज़ थी कि मेरे लुक्स बहुत मैटर करते, मेरे फ्रेंड्स बहुत कम होते थे। मैं देखती थी कि मैं अच्छे से बात कर रही हूँ, शेयरिंग की नेचर बहुत ज़्यादा थी। क्योंकि जब मेरा हम लोगों ने 12th पास किया तो हमारी अ, जो क्लास टीचर थी उनको आदत थी कि वो टाइटल्स दिया करती थी। तो उस टाइटल में भी मैम ने लिखा था कि she is cooperative and sharing but always remain in a shell, she never try to come out. तो वो चीज़ मुझे अ, जाते-जाते जब मैम ने कहा कि I expect कि आप कभी अपने शेल को तोड़कर बाहर आओगे, क्योंकि तुम में कैपेबिलिटी है लेकिन तुम नहीं आते हो बाहर। उस वजह से ही तुम अ, सबको पढ़ा सकते हो लेकिन तुम खुद स्कोर नहीं करते हो। मैं हमेशा से एवरेज ही रही, स्कूलिंग मेरी पूरी एवरेज स्टूडेंट की तरह ही रही कि और जिसको मैं पढ़ाती थी वो हमेशा टॉप करता था, तो मेरे को हमेशा लगता उसको समझाया फिर मैं पेपर में क्यों गलत कर कर आई, क्योंकि पेपर में मैं अ, मेरा वही होता था कि वहाँ जजमेंट, परफॉर्मेंस, अ, रिजल्ट, तो वो सारी चीज़ें मेरे को कहीं ना कहीं इम्पैक्ट करती थी इंटरनली कि कोई सोचेगा, कोई देखेगा, अ, मैं नहीं कर सकती, मैं मेरे, अ, मेरे अंदर वो नहीं है।
हम्म। हम्म। तो आपका ये जो है विदुषी जी, मुझे ऐसा जैसे बात कर रहे हैं हम तो मुझे ऐसा फील हो रहा है कि जैसे बचपन से आपको एक प्रोटेक्शन मिली थी आपकी सिस्टर्स से, ठीक है, फैमिली से, तो उसने आपको एक अन, मतलब जो शेल आप बना रहे हैं, समझ रहे हैं, वो उस शेल की शुरुआत तब से ही हो गई थी आपके अंदर।
हाँ। आप अब कह सकते हैं थोड़ा-सा, क्योंकि मेरी डिपेंडेंसी थी।
आप कह सकते हैं इस चीज को लगा थोड़ा सा थी।
मैं कभी एक्सप्रेस ही नहीं करती थी कि मुझे ये कलर पसंद है, ये अ, शायद उन्हें आज पता भी हो, लेकिन उस टाइम पे तो शायद पता भी नहीं होगा कि मेरा फेवरेट कलर कौन से थे।
हम्म, हम्म,
तो अ, मेरी कलर, मेरे चॉइसेस वो अपने से बेस्ट ही किया, कभी भी उन्होंने ऐसा नहीं किया, लेकिन एक अपनी होती है कि मुझे ये चीज़ पहननी है या ये चीज़ करनी है, वो कभी बोला ही नहीं।
हम्म।
य- ये जब मैं बड़ी भी हो गई तब भी ये होता था कि नॉर्मली चॉइसेस वही, वही ड्रेसेस ला रहे हैं, या उनके, उनको ही कह दिया दीदी मेरे लिए ड्रेस ले आना, उन्हें पता है कि इसका साइज क्या है, वही परचेस करके लेकर आ रहे हैं।
हम्म, हम्म।
थोड़ा-थोड़ा बड़े होने तक, अ, अ, जो डिपेंडेंसी थी वो इंडिपेंडेंस में धीरे-धीरे कन्वर्ट हुई सर्कमस्टांसेस की वजह से।
हम्म। तो आपकी पढ़ाई ऐसे चली, ट्वेल्थ आपने कर ली, आगे की आपकी Education और आप कहाँ तक आगे और बढ़े?
अ, मैंने एम ए बी एड किया है, हिस्ट्री में एम ए किया था। वहाँ से ही, अ, एक तरीके से मेरे लाइफ का एक नया फेस स्टार्ट हुआ। फ्रेंड्स मेरे स्कूलिंग में भी थे, लेकिन एक बॉन्डिंग ज़्यादा और भी मैंने अपने कॉलेज में, वहाँ पर मैंने किसी, सब अपने में इन्वॉल्व है, किसी को मतलब नहीं है कौन कैसा दिख रहा है, अ, किसका क्या है। फ्रेंड्स हैं, एंजॉय कर रहे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं साथ में, सेल्फ इंडिपेंडेंस है, आगे के करियर के बारे में सोच रहे हैं। तो वहाँ एक नया वर्ल्ड फील हुआ मुझे कि यहाँ तो कोई भी नहीं देख रहा, यहाँ टीचर्स, प्रोफेसर्स, लेक्चरर्स को कोई परवाह ही नहीं है, वो सिर्फ ये देख रहे हैं अच्छा आप करना चाहते हैं आप करिए। वहाँ पे मुझे इवेंट मैनेजमेंट में के डिपार्टमेंट था हमारा, मैंने विवेकानंद कॉलेज से ग्रेजुएशन करी थी, अ, तो वहाँ पर, अ, मुझे इवेंट मैनेजमेंट में लिया गया। मुझे भी नहीं मालूम था कि मैं वो सब चीज़ें कर सकती हूँ, लेकिन उस इवेंट मैनेजमेंट में मुझे फिर बाद में अवार्ड भी मिला एक्सीलेंस का, कि बहुत अच्छे से एक चीज़ को मैनेज करना, क्या-क्या चीज़ें कैसे होनी चाहिए, डेकोरेशन से लेकर, अ, सारी चीज़ों को प्रोक्योर करना। तो, अ, 3 साल उस डिपार्टमेंट में रही, तो एक कॉन्फिडेंस बिल्डअप हुआ कि हाँ मैं कर सकती हूँ और एप्रिसिएशन मिलेगा। जब स्टेज पे पहली बार वहाँ पर अवार्ड लेने गई तो हाथ पैर फूल रहे थे, लेकिन जब वहाँ पे जब अवार्ड मिला और, अ, चेयरमैन ने हग किया और कहा कि wow I am so happy कि 3 साल से आप इतना सुंदर अरेंजमेंट्स कर रहे हैं इतने बड़े-बड़े फंक्शंस का, तो ये लगा कि कर सकते हैं,
कर सकते हैं। तो आपका वो जो कहते हैं ना कि एक फूल का बीज जो था आपके अंदर, वो पनप के बाहर आना शुरू हो गया।
हाँ।
तो ये बहुत इम्पोर्टेंट है कि आ, हम जो भी पेरेंट्स हैं या जो भी फैमिली एटमॉस्फेयर है कि हमेशा बच्चे को हमेशा एक शेल में नहीं बंद रखना चाहिए, हमेशा उसकी जो कैलिबर है, उसका जो क्वालिटीज़ हैं, उसको बाहर उभारने के लिए जो कोशिश कर सके वो करे। तो आपको ये सर्कमस्टांसेस मिल गए।
ये सर्कमस्टेंसेस फिर उसी टाइम पीरियड में अ, पापा का आईसाइट की इशू हुआ था। तो पापा जॉब में थे, लेकिन जब जॉब से रिटायर हुए तो उन्होंने अपना काम शुरू किया था शेयर मार्केट में। तो बीच में तो एकदम नहीं छोड़ सकते हो आप। पापा की दोनों आईज़ का ऑपरेशन हुआ, थोड़ा क्रिटिकल हो गया, तो पापा का विजन बहुत वीक हो गया था और उस टाइम पे रेस्ट चाहिए था। तो सडनली जो फील मेरा था नहीं, मैं आर्ट्स बैकग्राउंड से थी, हिस्ट्री में कर रही थी और उसी में आगे हायर स्टडीज़ का मैं प्लान भी कर रही थी। तो उसी टाइम पीरियड में पापा का ऑपरेशन हुआ, तो पापा कहने, मैंने कहा पापा मुझे तो अकाउंट्स का बिल्कुल भी एबीसीडी नहीं आती और आप मुझे शेयर मार्केट जिसका मैं इंटरेस्ट भी नहीं है, कहते मैं क्रिएट करूँगा, मैं सिखाऊंगा। तो उस टाइम पीरियड में मैं शेयर मार्केट में जो आराम से मैं बोलती नहीं थी किसी से, और मार्केट में फटाफट डील देना या बिल्स बनाने, वो सारा काम पापा का, पापा बस बताते थे, मैं करती थी। देखना, डीलिंग करनी, परचेज करना, क्लाइंट से बात करना, तो एक अलग तरीके की वो हुई कि मैं ये भी कर सकती हूँ। मतलब शायद नेचर ने अपने आप ही कि आपको ब्लूम करने के लिए कि धीरे धीरे, जैसे अभी आप भी ये बात बोला, तो वही कि शायद नेचर ने सर्कमस्टेंसेस टफ थे, उस वक्त ये था कि कॉलेज जाना है, कॉलेज से फटाफट भागते हुए घर आना है, पापा का काम करना है, फिर उसके बाद रात को बिलिंग करनी है, फिर रात को स्टडीज़ करनी है, फिर मॉर्निंग में स्कूल जाना है। और मम्मा की एज हो गई थी तो कई होता था कि घर का थोड़ा सा काम भी करके जाना है, क्योंकि मम्मी पीछे से बहुत ज़्यादा उन पे वर्कलोड वो नहीं बियर कर पाएंगी। तो वो सारी चीज़ें अ, अपने आप हो रही थी। टफ था, थोड़ा सा लगता था कि मैं घूमने नहीं जा पाती हूँ। कभी कभी पापा क्योंकि कर नहीं पाते थे और मैं जाने को बोलती थी या मैं जाती थी तो पापा को गुस्सा आ जाता था। तो उस वक्त थोड़ा इरिटेशन होता था कि यार क्या है, सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरे ऊपर आ गई। लेकिन टाइम के साथ लगा कि मैं नहीं तो कौन, उन्होंने भी तो किया, तो क्यों नहीं मैं कर सकती, तो बस किया उन और मुझे लगा कि ये मुझे कॉन्फिडेंस ही तो दे रहा है, मैं कुछ सीख रही हूँ और बहुत बहुत कुछ सीखा, बहुत कॉन्फिडेंस एक कि मैं कर सकती हूँ, मैं किसी से भी बात कर सकती हूँ, मुझे इस चीज़ की भी नॉलेज है जो मेरी फील्ड से ही अलग है।
तो आपको ये जो एटमॉस्फेयर मिला, कहते हैं कि अगर परिस्थितियाँ टफ हैं, मुश्किल हैं, तो वो कुछ ना कुछ सिखाने के लिए आती हैं। तो आपको जो आपका कैलिबर था, क्षमता थी, वो पूरी तरह से धीरे धीरे उभर के बाहर आने लग गई।
हाँ।
तो दोनों चीज़ों में आपको फ़ायदा हुआ। एक तो आपको कॉन्फिडेंस बढ़ गया कि हाँ मैं ये कर सकती हूँ। दूसरा, आपको समाज में भी एक रिकॉग्निशन मिलनी शुरू हो गई, चाहे पेरेंट्स से मिलनी शुरू हुई। बहुत अच्छी बात है, क्योंकि जीवन में हर परिस्थिति को कैसे आदमी लेकर चलता है और हर परिस्थिति कुछ ना कुछ सिखाने के लिए आती है। तो आपने बहुत कुछ सीखा। तो आगे हम और आगे बढ़ते हैं कि जैसे जैसे, क्योंकि अभी जो मैं आपसे सुन रही हूँ और आज की परिस्थिति आपकी देखते हैं, तो जो आपने सीखा वो आज के समय में सब काम आ रहा है, सब काम आ रहा है।
हाँ, सब काम आ रहा है।
मतलब आपके कॉलेज की रूटीन, आपका वो कैलिबर स्टेज पे और काम की हैंडलिंग और फिर अकाउंट्स। तो आगे हम बढ़ते हैं, तो जैसे आपके आगे फिर पेरेंट्स ने शादी के लिए भी सोचा होगा, और पर उससे पहले एक चीज़ ऐसा कि कुछ ऐसी घटना जो आपको याद आ रही हो, जो बहुत ज़्यादा आपको जीवन में या तो खुशियाँ या फिर गम देती है, तो कोई ऐसी घटना आपके जीवन में हुई इस ड्यूरेशन के अंदर?
इस ड्यूरेशन में इंसिडेंट्स तो बहुत सारे हुए। अ, पहला था अ, जब मैंने अब पहली बार डेथ देखी थी अपने दादाजी की।
बहुत क्लोज़ थी मैं उनसे, मतलब पूरे घर में था कि अ, अगर कोई बात मनवानी है उनसे या कुछ कहना है तो विधु को बोलो। वो मुझे बहुत प्यार से, मतलब कोई मुझे घर में डांटता भी था किसी भी वजह से, क्या है इसके पीछे क्यों पड़े रहते हो, अ, सबका करती है फिर भी इसी को ही डांट रही हूँ। मतलब वो एक बहुत ही उनके प्रोटेक्शन में एक कॉन्फिडेंस बहुत दिया उन्होंने, अ, क्योंकि अ, उनको जाना इसलिए भी हिट किया कि जब मैं छोटी थी, क्योंकि सिस्टर्स बहुत बड़ी थी, उनकी मैरिज बहुत जल्दी तो नहीं, मतलब उनके टाइम से हो गई थी, मैं मैं बहुत ज़्यादा छोटी थी, तो मैं अपने आप को बहुत बार अनफिट फील करती थी कि उनकी बातें समझ नहीं आती थी, या वो कहती तू छोटी है तेरे को समझ नहीं आएंगी, तू अ, तो मैं बैठी भी रहती थी, लेकिन धीरे धीरे क्या होता था कि वो हंस रहे हैं, मजाक कर रहे हैं, अ, तो कंफर्ट धीरे धीरे ब्रेक होता था। एक तो वैसे ही मैं बहुत थी, तो मैं बा, अपने बाबा के पास जाके बैठ जाती थी, उनसे बातें करती थी, वो अपने बचपन की वो सारी स्टोरीज सुनाया करते थे। उनका मैथमेटिक्स बहुत अच्छा था, अ, बहुत, मतलब जो वैदिक मैथ्स आज इतना पॉपुलर है वो उन्होंने सीखा हुआ था। मतलब पहले शायद पढ़ाई ऐसी होती थी, वो इतनी जल्दी कैलकुलेशन, अ, वो मेरे को मैथ्स कराया करते थे जब तक वो करा पाए। लेकिन उम, बहुत कुछ सीखा कि लाइफ में स्ट्रगल हो लेकिन हारो मत। उनकी लाइफ में बहुत स्ट्रगल्स है लेकिन वो कभी हारे नहीं, लास्ट मोमेंट तक वो स्ट्रगल, उसको एक फाइटर की तरह, तो लाइफ में मुश्किलें आती हैं लेकिन फाइटर बन के रहो। तो वो वो चीज़ उनसे बहुत अच्छी लगती थी, क्योंकि वो हमेशा यही सिखाते रहते थे कि देख फाइटर रही हो हमेशा, कभी वो नहीं करे। तो वो जब गए तो वो एक्चुअली में एक फाइटर की तरह ही गए। उनका एक्सीडेंट हुआ, एक वन एंड हाफ मंथ्स वो बेड पर रहे, लेकिन बहुत टफ टाइम था। उन्होंने बहुत उस एज में, एटीज़ नाइन्टीज़ में थे, और उस एज में इतना बियर करना, वॉक करना, मतलब कोई उन्हें देख के कह नहीं सकता कि वो इतना पैदल चलते थे। वो कन्वेंस नहीं लेते थे कि रिक्शा ले रहे हैं, नहीं, बहुत पैदल। और वो यही कहते थे जब तक चलते रहोगे तो कभी भी अपने आप को कंफर्ट्स में रखो, लेकिन कंफर्ट से बाहर निकलना भी सीखो। तो लाइफ के साथ प्रोग्रेस होगी, लेकिन अपने हार्डशिप टाइम को याद रखो और जिससे तुम प्रोग्रेस कर सको। तो वो सारी चीज़ें उनके, तो उनका पहली बार डेथ को देखना, तो वो एक सेटबैक भी था। उससे पहले मैं दादी का देख चुकी थी डेथ, लेकिन क्योंकि मैं शायद ज़्यादा कनेक्टेड शायद उनसे थी, तो दादी जी का जाना था, लेकिन क्योंकि वो उनके जाने के एक साल बाद चले गए, तो वो मुझे लगा कि अ, मुझे ऐसा फील आया क्योंकि उन्होंने कभी एक्सप्रेस नहीं किया कि वो उनको मिस करते थे, लेकिन वो उनको मिस करते थे और शायद इसीलिए एक जो सोल सोल कॉन्ट्रैक्ट हम समझते हैं आज के टाइम में, वो उनका था कि एक पार्टनर गया तो रिस्पॉन्सिबिलिटी सारी हो गई, तो अब मुझे भी चले जाना चाहिए। वो एक प्यार, हम लड़ाइयाँ देखते थे लेकिन उसके पीछे कितना प्यार था वो हमने बाद में मैंने रियलाइज़ किया कि बहुत प्यार था। तो एक ये रिलेशन होता है, हमें सिर्फ आउटर पार्ट दिखता है लेकिन अंदर का क्या है वो एक कपल ही जानता है। तो वो बहुत खूबसूरत रिश्ता था उनका, तो जिसको मैंने उनके जाने के बाद रियलाइज़ किया कि हाँ है, झगड़े अलग चीज़ है या वो वो भी एक केयर का ही फॉर्म होता है, तो इसलिए उनको अगर ज़्यादा तवज्जो दो तो सेपरेशन में आ जाता है, लेकिन अगर आप उसको एक ठीक है, एक लाइफ है लेकिन प्यार बहुत बड़ा स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है जिसी जो उसे बांध के रखता है। तो उनका जाना पहली बार मैंने लाइफ में, मैंने पहली बार दादी को देखा, लेकिन उनका जाना ज़्यादा हिट हुआ, तो वो मेरे लिए डेथ थी एक्चुअली कि वो चले गए, अब मैं उनको नहीं देख पाऊँगी। तो वो एक इंसिडेंट मेरे को बहुत टाइम तक था, लेकिन वो हमेशा एक चीज़ बोला करते थे, मम्मा भी मम्मी भी कहती थी कि अ, बेटा लाइफ में कुछ बनना है, तो वो कहते थे कि देख यू आर, तू हमेशा एक उम्मीद है इस घर की, और इस उम्मीद पे मैं चाहूँगा कि तू है। तो जब वो गए तो मुझे ऐसा लगा कि उनकी उम्मीद है तो मैं उस उम्मीद को छोड़ नहीं सकती। तो अचानक से स्टडीज़ को लेकर मेरे को स्कूलिंग के बाद बहुत ज़्यादा हो गया था, लेकिन उनके जाने से ऐसा लगा कि एक जुनून आ गया कि मुझे हायर स्टडीज़ करनी है। तो पूरा अपने आप को डिवोट कर देना पढ़ाई में, तो उसका रिज़ल्ट भी आया कि मैंने पोस्ट ग्रेजुएशन और बीएड दोनों करी और घर में कोचिंग क्लासेस स्टार्ट कर दी थी। पापा का उधर बिजनेस देखना, कोचिंग क्लासेस करनी, पढ़ाई भी करना। अ, उस सब बीच में जब मैंने कोचिंग करी, वो भी मेरी फ्रेंड के थ्रू ही अ, उसने मुझे फोर्स किया कि उसकी मैरिज थी तो कि नहीं तुम्हें करना पड़ेगा, मैं इन स्टूडेंट्स को बीच में नहीं छोड़। मैंने कहा मैंने कभी पढ़ाया नहीं, मेरा इंटरेस्ट नहीं है। कहती नहीं तो कर लेगी, पढ़ा। जब मैंने उन बच्चों को पढ़ाया तो एक सेटिस्फेक्शन हुई। तो उस टाइम पे मुझे समझ में आया कि मुझे क्या करना है, मेरा पर्पस क्या है, क्यों मुझे, तो मुझे अपना स्कूलिंग टाइम याद आया कि जब मैं किसी को पढ़ाती थी तो वो तो बहुत अच्छा करता था, तो मैं नहीं करती थी लेकिन वो बहुत अच्छा करता था, तो मैं पढ़ा सकती हूँ। जिन स्टूडेंट्स को मैं पढ़ाती थी तो बच्चे अच्छा लगता था, उनके साथ बहुत अच्छा रिलेशनशिप क्रिएट हुआ। तो मुझे लगा इसी में परस्यू। तो फिर मैंने सोचा कि पोस्ट ग्रेजुएशन के बाद बीएड करना है और अब मुझे टीचिंग में जाना है। तो पापा ने कहा सोच ले, शेयर मार्केट। मैंने कहा नहीं, मुझे बीएड करना है, ये एक सेकेंडरी है जो आपने मुझे सिखाया, लेकिन बीएड तो मुझे करना है क्योंकि यही शायद मेरी लाइफ का वो है, मेरे को मेरा पैशन बन गया वो टीचिंग। तो बीएड करी, फिर जॉब में आए, उसके बाद एज अ टीचर।
Vidushi जी, जैसा कि अभी तक आपका स्टडीज़ में भी हो गया, आपने आगे Education के साथ साथ फिर अपना कैलिबर भी समझ लिया कि मुझे क्या करना है, मेरा पर्पस क्या है। तो आपने जो बचपन में देखिए कि जो चीज़ हम बचपन में अनजाने में करते हैं वो कहीं ना कहीं हमारे सामने प्रत्यक्ष रूप से आ ही जाती है। तो आपका पढ़ाना बच्चों को एक नया रूप लेकर आया और आपने Education स्टार्ट कर दी। तो अब हम आगे बढ़ते हैं आपके नए जीवन के नए पड़ाव के लिए कि आपकी मैरिज, शादी कब और कैसे हुई?
अ, मेरी शादी 2007 में हुई थी। अ, वो एक खूबसूरत सा कोइंसिडेंस था क्योंकि मैं मैरिज के लिए प्रिपेयर नहीं थी। मुझे हायर स्टडीज़ का बहुत, क्योंकि मैंने कहा मेरे को स्टडीज़ का बहुत ज़्यादा हो गया दादाजी के जाने के बाद, तो एक्सट्रीम था। मेरे को एक जुनून की तरह था कि शादी, मेरे को हमेशा ही लगता था कि शादी का मतलब है मेरी स्टडीज़ बंद होना। अ, जिसको आज रियलाइज़ करती हूँ कि मैंने थॉट खुद छोड़ी थी कि अ, शादी के बाद मैं हायर स्टडीज़ नहीं कर पाऊँगी। तो जब भी शादी की बात दीदी करती थी तो मैं मम्मी को पहले ही बोल देती, सुनना नहीं, दीदी को बोलने दो मम्मी इतनी जल्दी क्या है, जल्दी जल्दी शादी करके क्या होगा, तो अभी पढ़ाई करनी है, मुझे पढ़ाई करनी है, तो अभी तो करियर की शुरुआत ही हुई है, इतनी जल्दी कौन शादी करता है, देखो मेरी किसी फ्रेंड की नहीं हुई है शादी, तो मुझे नहीं करनी है अभी मैरिज। तो मेरे ग्रेजुएशन की फ्रेंड्स की हो गई थी, मम्मी कहती तेरे ग्रेज, मैंने कहा तो इतनी सारी फ्रेंड में एक दो की हो गई तो क्या करना है, उनका तो था ही नहीं पर्पस, मैंने कहा नहीं करनी ना शादी। तो वो मम्मी टाल देती थी दीदियों को। तो एक बार दीदी बस अड़ गई कि नहीं भाई मम्मी आप सुनोगे नहीं, हम तो हमें करनी है, अब आपको करनी पड़ेगी। तो अ, जिन मेरी मैरिज जब हुई तो वो शायद सेकंड मेरे लिए चांस था किसी से मिलना। अ, तो जब मिले तो मैं स्कूल से आई थी, मुझे कुछ नहीं पता था क्योंकि उन्हें मालूम था अगर इसे पता चल गया तो ये स्कूल से ही लेट आएगी, आएगी ही नहीं। और मेरे को बहुत तेज़ फीवर था, कफ कोल्ड था, और जब मैं आई तो सब घर में, संडे नहीं, कोई फेस्टिवल नहीं, सिस्टर्स ऐसे नहीं आती थी तीनों। तो मैंने कहा अचानक क्या हो गया, सबके सब घर में धमके हुए। मैंने मतलब यही था, मैंने कहा आप सब क्यों आए हो, इतनी तो तबीयत ख़राब है यार। तो मैंने कहा मेरी, मेरी इतनी तबीयत ख़राब नहीं है, आप देखने आ गए वो भी सारे के सारे। कहते नहीं जल्दी जल्दी तैयार हो चलना है। मैंने कहा तैयार हो और चलना है। मैंने कहा मेरे कहीं नहीं जा रही हूँ, मेरी तबीयत ठीक नहीं है और मैं स्कूल से आई हूँ, मैं अभी कहीं नहीं जाऊँगी। कहते नहीं चलना है। तो फिर मम्मी ने बायोडाटा दिखाया फर्स्ट टाइम में। मैंने कहा मेरे को नहीं करनी शादी। मैंने कहा मम्मी समझाने के बाद आप फिर वहीं पहुंच गए। कहती नहीं तू देख तो ले, मिल तो ले।
वही होता है कि देख ले मिल ले। जब मिली, बात करी तो ऐसा लगा कि he is the right person, जो समझ रहा है, जिससे मैं फर्स्ट टाइम एक इतना, उससे मैं इतनी सारी बातें कर ली, उसने अपने बारे में बताया, मुझे नहीं मालूम उसने ज़्यादा बोला या मैंने ज़्यादा बोला, और कोई है जो आपको बहुत ध्यान से सुन रहा है। तो वो पहला इंसान था जिसने बहुत ध्यान से सुना पूरे इंटरेस्ट के साथ, और वो भी मेरी तरह रिजर्व ही है हस्बैंड भी, तो कम बोलते थे। तो वो जितना बोल रहे थे तो वो घर में भी कि ये इतना बोलता नहीं है, इन्हें इतनी देर हो गई, ये तो बातें ही करे जा रहे हैं, छूट ही नहीं रहे। तो बस इस तरीके से बस ये हाँ कर दी दोनों ने एक दूसरे के लिए, और लाइफ बहुत खूबसूरती से, और ये मैं कह सकती हूँ कि इस रिश्ते में इतनी खूबसूरती जो मैं फ़ील करती हूँ, क्योंकि मुझे हमेशा लगता था कि मैं कितना ही आगे कर लूँ, कहीं ना कहीं बैक माइंड में ये रहता था कि मैं सुंदर नहीं हूँ, क्योंकि मेरे इस क्लिप लिप की वजह से मुझे एक्सेप्टेंस नहीं होगी। तो मुझे इस वजह से कहीं ना कहीं मैरिज से डर लगता था। लेकिन शादी के बाद कभी ऐसा फील ही नहीं आया, ना शादी से पहले जब उनसे मिली। तो एक लुक्स को ना देखकर सिर्फ आपने एक पर्सन को देख के प्यार, तो वो एक कितना खूबसूरत रिश्ता कि खुद को खूब खूबसूरत फील करने का एक खूबसूरत तरीका कि आप सिर्फ चेहरे से नहीं अंदर से, और जब अंदर से हो तो फिर चेहरे पे अपने आप नज़र आता है। तो वो चीज़ की फीलिंग उन्होंने बहुत खूबसूरती से उस दिन मेरे को महसूस कराई, तो जो आज तक चल रही है।
तो हम उनका नाम सुन सकते हैं?
आ, हाँ, मनीष कुमार बुबना मेरे हस्बैंड का नाम है, वो सीए हैं, तो वो भी ध्यान में हमारे साथ करते हैं, ध्यान में इसी में है, pssm में।
जी। हाँ, हाँ, करते हैं। तो जब आपने ये बात सुनी, मतलब ये तो बहुत अच्छा एहसास है क्योंकि जीवन का जो एक पड़ाव था, नए जन्म के, ये भी एक नया जन्म ही माना जाता है। तो जो आपका शादी के बाद का जीवन था उसकी बेस जो थी आपकी अच्छे तरीके से हुई, अंडरस्टैंडिंग हो गई, और एक जो आपका बचपन से एक ब्लॉक चल रहा था उस ब्लॉक को उनके माध्यम से और खुलने का रास्ता मिल गया।
हम्म, हाँ।
बहुत अच्छी बात है। और एक चीज़ और खासियत कि जाने अनजाने में चाहे आपने शेयर्स का काम आपके फादर ने आपको सिखाया, ठीक है, आपकी Education, और आपको आगे जो पार्टनर मिला वो भी एक प्रोफेशनल और सीए मिला, तो उसमें भी आगे हेल्प की स्टेज आ गई। आपकी Education तो थी थी बट वो भी एक नई स्टेज आ गई। तो आगे का जो आपका जीवन था वो कैसा रहा?
जीवन मैं ये कह सकती हूँ कि एक अ, सही में एक नया चैप्टर था। मैं संयुक्त परिवार से ज़रूर थी लेकिन हमारे घर में किसी चीज़ की इस तरीके से रोक-टोक नहीं थी और मेरे साथ बिल्कुल भी नहीं थी, क्योंकि जैसे-जैसे मैं बड़ी हुई, सिस्टर सारी मैरिज हो गई थी, तो मैं एक ओनली चाइल्ड की तरीके से घर में रहती थी। तो हर तरीके की फ्रीडम, क्योंकि पापा के साथ भी काम करना, जॉब भी करनी, तो एक तरीके से इंडिपेंडेंस और अपने डिसीजंस लेने थोड़े-थोड़े शुरू कर दिए थे वहाँ पर। तो अब जिस फैमिली में मेरी शादी हुई वो बहुत बड़ा संयुक्त परिवार था और एक कन्वेंशनल फैमिली थी। वो माहौल मैंने कभी बचपन से देखा ही नहीं था जिस माहौल में मेरी शादी हुई, तो मेरे लिए एक्सपेक्ट भी नहीं था। जब हम मिले थे तो ये होता है कि भाई ठीक है, सबका अपना लाइफस्टाइल होता है, लेकिन सोच अ, आज के टाइम की जगह उनके इतना ज़्यादा रिलीजियस होना, क्योंकि मैं नहीं थी, मम्मी थी, मैंने अपनी मदर को देखा, अपनी दादी को भी देखा, अ, पापा भी ठीक है, हवन वगैरह सब कुछ में पार्टिसिपेट हम बचपन से करते थे, लेकिन किसी का चीज़ का ये नहीं था कि आपको ये करना ही पड़ेगा। और मैरिज के बाद वो चीज़ें थी कि ये करनी ही पड़ेंगी, ऐसा ही होता है, तो वो ऐसा ही होता है कभी प्रैक्टिस में नहीं था। तो वो थोड़ा सा ये कह सकते हैं कि तनाव का माहौल उस वजह से रहा मेरा और मेरे इन-लॉज़ के बीच में। लेकिन मैंने वहाँ पे बहुत कुछ सीखा, क्योंकि मैं इतने बड़े परिवार में कभी नहीं रही और क्योंकि मेरे को पढ़ाई का बहुत ज़्यादा था, घर का काम करती थी मैं, लेकिन हम फैमिली में थे ही कितने, दादा दादी जी रहे नहीं थे, तो मम्मी पापा और मैं, तो घर का काम करना भी है तो कितना, और वो इतनी ओल्ड थे तो बहुत सिंपल फूड बनता था, और वहाँ पे इतनी बड़ा परिवार और वहाँ पे सबका शेयर करने का तरीका, अ, सबके साथ टाइम स्पेंड करने का तरीका बहुत अलग था, तो वो मैंने नहीं कभी एक्सपीरियंस किया। तो वो मैंने कह सकती हूँ कि एक नए तरीके से उस चीज़ को एक्सपीरियंस किया और सीखने का कि इतने बड़े परिवार में शेयर कैसे करते हैं, क्योंकि हमारा संयुक्त परिवार छोटा ही परिवार था, लेकिन वो एक्चुअली में सब साथ रहना, तो वो वो चीज़ मैंने टाइम के साथ रियलाइज़ करी। इतना जल्दी नहीं था मेरे लिए, क्योंकि एक्सेप्टेंस मेरे को भी लेने में बहुत प्रॉब्लम हुई। मैं ये कह सकती हूँ कि अ, आज मुझे ये लगता है कि एक्सपेक्टेशंस उनकी मेरे से थी तो मेरी भी थी, लेकिन जब अपनी एक्सपेक्टेशन छोड़ी तो रिश्ता खूबसूरत हो गया। तो दोनों तरफ से ही वाइस वर्सा कि उन्होंने भी एक कदम आगे बढ़ाया, अ, तो मैं भी बढ़ा पाई अपना। तो आज वही पेरेंट्स हैं, वही परिवार है। आज जब उनसे मिलते हैं, उनसे बात करते हैं तो कुछ नहीं, सिर्फ प्यार आता है उन पर बहुत ज़्यादा। अ, वो भी ध्यान करते हैं और हर चीज़ को सुनते हैं, समझने की कोशिश करते हैं। तो जो रिश्ता शायद थोड़ा सा तनाव से था, आज बहुत खूबसूरत तरीके से है। अ, उनमें मैं अपने ही पेरेंट्स की झलक पूरी तरीके से देख सकती हूँ। हम सिर्फ कहते हैं, लेकिन जब वो सर पे हाथ रखते हैं तो वही पापा और मम्मी की फीलिंग फील होती है उनके साथ। तो बहुत ही खूबसूरत उनके साथ भी रहा। वो भी ध्यान करते हैं, पत्री सर से भी मिले हैं अ, और कोई भी प्रोग्राम होता है तो आते हैं मेरे पेरेंट्स दोनों। पेरेंट्स ही हैं, इन लॉज नहीं कहूँगी आज उन्हें, थे लेकिन आज पेरेंट्स ही हैं। मेरे अभी प्रेजेंट फादर जो मैं कहूँगी उनका नाम सुरेंद्र कुमार बुबना है और मदर का नाम राज दुलारी बुबना। तो ध्यानी है, वो किताबें भी पढ़ते हैं दोनों। कोई भी बुक अगर मैं देती हूँ तो मम्मी जी को बहुत शौक़ है किताबों का, तो वो कंप्लीट करती हैं। शायद मेरी किताब आज भी अधूरी रह जाए, लेकिन अगर उनको कोई किताब दी है तो वो कंप्लीट, उनसे पूछूँ वो कंप्लीट उनका बुक होगी। रेगुलर ध्यान करना कि एक कंसिस्टेंसी जो सर कहते हैं हमेशा कि बना के रखो, वो उनकी है। मतलब दिन में कोई दिन नहीं होगा जब वो बिना ध्यान किए अपना शुरुआत करें, या रात को करें या सुबह करें, ध्यान ज़रूर करेंगे। एक घंटे का उनका समय है, दो घंटे, जो भी उन्हें करना है, ध्यान वो अपना रेगुलर ज़रूर करते हैं। तो शायद यही चीज़ है जो उनके और मेरे बीच में एक, मैं कह सकती हूँ कि प्यार को क्रिएट कर पाई।
जी। एक विदुषी जी, जैसा कि आपने बताया कि आजकल जो माहौल बाहर चल रहा है उस माहौल में क्यों आ, हमेशा डिस्टर्बेंसेस आ जाते हैं, क्योंकि एक्सेप्टेंस नहीं होती और सीखने की तमन्ना नहीं होती। ये नहीं माना जाता कि ये जो परिस्थिति है उसमें भी मुझे भी कुछ सीखना है, तो ये मेरे लिए इसीलिए ये एटमॉस्फेयर आया या परिस्थिति आई। तो आपने बहुत अच्छा जीवन को समझा और सीखा। तो आगे की आपकी जर्नी जो है, आपका जो आगे परिवार बढ़ा, आपकी फैमिली में आपके बच्चे, उनके बारे में जानना चाहेंगे।
जो मेरी बड़ी बेटी मानवी और छोटी बेटी का नाम मैत्रेयी है। बड़ी बेटी के टाइम पे मैं ध्यान में आ गई थी, लेकिन उतना ज़्यादा मैं नहीं कहूँगी कि मुझे समझ थी या ज्ञान था या जानती थी। मेरी जो हम चार सिस्टर्स हैं, तो जो मेरी थर्ड नंबर सिस्टर है शक्ति गुप्ता, वो शास्त्री सर के घर के पास रहती थी, उनका जो सेंटर था। तो उन्होंने वहाँ जाना शुरू किया तो उनको बहुत सारे उनकी लाइफ में चेंजेस उन्हें खुद में फील हुआ। तो वो हमें बोलती थी ध्यान करो, ऐसे करो। जब भी घर में मम्मी पापा के मिलते थे तो ये होता था कि फिर दीदी से मैंने कहा दीदी आपको क्या फ़र्क पड़ा है, मैंने कहा ध्यान करो ध्यान करो, तो वो कहती है नहीं मेरे को फ़र्क पड़ा है, मेरे को बहुत शांति है, मैं अ, मेरी लाइफ में भी एक चेंज बहुत ज़्यादा आया है। मेरे को साइटिका पेन था, वो चला गया। तो मैंने कहा मुझे तो कोई फिजिकल प्रॉब्लम नहीं है, मैं क्यों करूँ? कहते हैं शांति के लिए कर अपने, अ, तेरे को कैसा लगता है? कहते तू सारा दिन क्या करती है? मैंने कहा भाई फैमिली बड़ी है, टाइम ही नहीं मिलता, जॉब करो, जॉब से घर वापस आओ, काम जाते हुए काम, आते हुए काम। मैंने कहा काम पहले भी करते थे लेकिन अब फैमिली बड़ी है तो काम का स्ट्रेस थोड़ा सा ज़्यादा है। मैंने कहा टाइम नहीं मिलता। कहती तो थोड़ा समय 5 मिनट 10 मिनट निकाल के थोड़ी देर बैठ देख। तो फिर मुझे जब दीदी ने कहा बैठ और देख, तो मुझे ऐसा लगा बैठने की चाबी मिल गई, थोड़ी देर आराम करने की चाबी मिल गई। तो, अ, म-, मैंने पहले कहा कि मेरे जो, अ, फैमिली थी वो बहुत रिलीजियस फैमिली थी, तो उनको ये था कि कुछ करे, पूजा दिखाने के लिए करे या कैसे भी करे, कुछ तो करे, कुछ भी नहीं करती है तो बिल्कुल भी है ही नहीं, इंटरेस्ट ही नहीं है, और घर में सबको इंटरेस्ट। तो मैं बैठती थी तो उन्होंने कभी ये नहीं कहा कि, अ, क्यों बैठी हो आँख बंद करके, खड़ी हो, उठो। तो वो ये था कि अच्छा चलो बैठी है, ध्यान कर रही है, समझते थे। अ, तो जब बैठना शुरू किया तो ये शुरू में माइंड में पीछे ये था कि थोड़ी देर बैठने को मिल गया, <laughs> इतने काम में से रिलैक्स होके बैठने को। लेकिन ये बाद में समझ में आया जब मैं पत्री सर से फ-, पहली बार मिली कि जब सेंटर पे गई, फर्स्ट टाइम ही सेंटर पे गई थी और फर्स्ट टाइम ही सर आए थे जिनसे मैं रूब-, पत्री सर से मिली। तो पहली बार समझ में आया कि जो मैं रिलैक्स होती थी, मुझे लगता था मैं काम से बच के थोड़ी देर आधा घंटा या 15 मिनट 10 मिनट मुझे बैठने को मिल गया तो उसकी वजह से मैं रिलैक्स फील कर रही हूँ, लेकिन रिलैक्स मैं ध्यान की वजह से करती थी। ये मुझे जब मैं सर से मिली, सर के साथ जब ध्यान किया, तब समझ में आया कि आज तो मैं बहुत ही एनर्जी, इतनी ऊर्जा, इतना रिलैक्स और इतनी खुश क्यों हूँ, इतनी खुश, इतनी खुश तो शायद मेरे को ऐसा लगता है कि मैं अपने हस्बैंड से मिलकर शादी करने के बाद भी नहीं थी जितना मैं सर से मिलकर खुश, कि एक उस, उसको शब्दों में बोलना बहुत मुश्किल है मेरे लिए। जो एक अलग सा रिश्ता, एक अलग सी फीलिंग कि कोई व्यक्ति इतना प्यार कैसे कर सकता है, जिन्हें नहीं जानता उनको भी प्यार भी कर रहा है, डांट भी रहा है। अ, एक अजीब सा फीलिंग थी जिस जो शायद बयां करनी बड़ी मुश्किल है कि ऐसा भी कोई हो सकता है, ये कैसे गुरु हैं। क्योंकि बचपन में जाते थे मम्मी पापा के साथ तो हमेशा देखा कि हवन भी बड़े-बड़े, अ, महायज्ञ होते थे, पापा पार्टिसिपेट करते थे, करते थे, तो हमेशा देखा जितने भी साधु वगैरह होते थे वो स्टेज पर बैठते थे और वहाँ से मंत्र किया करते थे। तो हमेशा सबको ऊंचा देखा, एक ऐसा गुरु जो साथ देखा, वो ध्यान होने के बाद गले भी मिल रहा है, सबको हाथ मिला रहा है, मतलब ये तो एक नई चीज़ थी। नमस्कार करते हैं, सब पैर छूते हैं, लेकिन वो हैंडशेक करते थे, समझ ही नहीं आया। और हर एक से, अगर वहाँ 50 थे तो भी हाथ करेंगे, 20 हैं तो भी, 100 हैं तो भी, पूरा भरा हुआ सेंटर होता था सर का जब पत्री सर आते थे, और सब हाथ, सबसे हाथ मिला रहे हैं, किसी को गले लगा रहे हैं, सबकी सुन रहे हैं, कोई रो रहा है उनको गले लग के तो सुन रहे हैं, ये नहीं है कि फटाफट फटाफट चले गए, इतना टाइम स्पेंड कर रहे हैं। तो एक बड़ा अच्छा था, ऐसा लगा कि मैं कह सकती हूँ कि शायद बाबा गए उसके बाद एक कि वो शायद दादाजी भी रहे, पापा भी रहे, अ, सब कुछ रहे और हैं भी। अ, उनसे माँ की तरह प्यार को भी महसूस किया। सर से कभी ज़्यादा बात नहीं कर पाई मैं, लेकिन सर का होना, सर को देखना, सर के पास होना ही वो सब चीज़ों को एक संतुष्टि देता था अंदर से।
हम्म।
इन लॉज भी साथ गए थे, तो उनकी ध्यान की जर्नी तब शुरू हुई जब वो पत्री सर से मिले फर्स्ट टाइम, और उसके बाद वो करताल हम गए।
हम्म। हम्म।
तो
तो विदुषी जी, जैसे कि आपकी पहली बेटी हो गई तब आप इतना ध्यान नहीं करते थे, जस्ट आपने यही समझा।
हम्म।
फिर जब आपकी दूसरी बेटी हुई तो तब तक तो आप ध्यान को पकड़ चुके थे, है ना?
हाँ,
तो मैं ये समझना चाह रही हूँ कि जब एक माँ ध्यानी होती है तो आने वाले बच्चे के ऊपर क्या इम्पैक्ट रहता है, तो हम आपके इस उससे और अच्छे तरीके से समझ पाएंगे।
बहुत ज़्यादा, क्योंकि बड़ी बेटी के टाइम पे मैंने शुरू किया था, लेकिन जो जो मैं फील करती थी उसके लिए, क्योंकि घर में थोड़ा सा टेंशन का था, तो मुझे हमेशा ना उसके लिए ये रहता था कि ये बस मेरे जैसी हो, मेरे जैसी हो, तो वो मेरे जैसी ही है। लेकिन जब छोटी बेटी के टाइम पे आ, मेरा बहुत लम एक, एक गैप था, मेरे को ये था कि नहीं मैं इसी की केयर करूँ, यही बड़ी हो। लेकिन जब मैंने दूसरा बच्चा प्लान किया तो उससे पहले हम बेंगलोर पिरामिड वैली गए थे। वहाँ जब गए, वहाँ बच्चों को भी देखा, अ, तो मन में आया कि अगर मैं अब कोई भी बेबी करूँगी तो वो एक मास्टर होना चाहिए। मास्टर का मतलब यहाँ पे मेरा सिर्फ ये था कि वो ध्यान को समझे, ध्यान की बातों को समझे, उसके अंदर बसा हुआ हो कुछ ऐसा। वैली से जब वापस आए तो एक महीने बाद पता चला कि मैं कंसीव कर लिया। तो बस अ, तभी पहला चैलेंज आया कि मेरे सिस्ट, यूट्रस में सिस्ट थी।
तभी इतनी अंडरस्टैंडिंग नहीं हुई कि ध्यान करना है, बहुत ध्यान को बहुत बढ़ाना है। बस मेरे को डॉक्टर ने कहा कि आप अभी पंद्रह दिन बिल्कुल बेड से हिलना नहीं है। तो कोशिश करी, रेस्ट करा बहुत, लेकिन मेरी जो शक, सिस्टर थी जिन्होंने हमें ध्यान, तो मेरी उनसे बहुत बात होती थी क्योंकि मैं नहीं जा पाती थी सेंटर ज़्यादा, बहुत कम जा पाती थी। तो दीदी मुझे बताती थी कि आज ये हुआ, आज ये हुआ, तो उनसे बात, तो वो कहती थी कि वो एक्सपीरियंस बताती थी डिफरेंट डिफरेंट मास्टर्स के। तो मेरे अंदर आया कि अच्छा, ध्यान करने से अ, ऐसा भी होता है कि आप अपने बेबी को सब कुछ बता सकते हो, उसको संस्कार दे सकते हो, अ, बहुत कुछ सिखा सकते हो। तो मैं भी करूँगी, इस बार तो मैं ज़रूर करूँगी। तो मैंने ध्यान करना शुरू किया। हेल्थ जैसे हेल्थ Challenges बहुत आए, मेरे को चलने फिरने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती थी, मेरे पैर सूज जाते, लेकिन ध्यान एक ऐसा था जिसने, डॉक्टर ने कहा बेड से हिलना नहीं, मैंने सारे काम किए, चाहे कैसे भी किए बट किए, क्योंकि ध्यान की वजह से। बारह बारह घंटे ध्यान करना, सारा काम किया, फिर ध्यान में बैठ गए। हस्बैंड ऑफिस चले जाते थे, अ, वो गए, उसके बाद ध्यान में बैठ गई। फिर काम, बड़ी बिटिया आ भी जाती थी, उसको देखा, उसको पढ़ाया, वो खेल रही है तो उस, उसको समझ में आया कि मम्मा ध्यान करती हैं, तो वो कभी कुछ नहीं कहती थी, मम्मी ध्यान कर रही हैं। फिर बुक रीडिंग करी कि बुक रीडिंग इम्पॉर्टेंट है, तो बहुत सारी फील होता था एक्सपीरियंस, पहली बार एक्सपीरियंस किया। अ, बड़ी बेटी के टाइम पे अ, उसने मेरे को किक किया, कुछ फील नहीं आया। फर्स्ट टाइम मैंने बेबी के किक को रियलाइज़ किया और उस किक से कनेक्शन समझा कि जब मेरी बड़ी बिटिया जो मैं बुक रीड करती थी उसको की को स्टोरी फॉर्म में सुनती थी मेरे से कि आज आपने मम्मा क्या पढ़ा, तो जब वो समझती थी तो अ, मेरे को मेरा बेबी किक करता था। तो बि-, छोटी वाली बिटिया, तो मुझे होता था कि वो भी सुन रही है, मुझे फिर धीरे धीरे रियलाइज़ कि वो सुन रही है, क्योंकि जब भी मैं उसे सुनाती थी तभी किक करती थी, वो वैसे नहीं करती थी। दैट मीन्स कि वो मुझे बताती थी कि हाँ उस, वो भी सुन रही है, समझ रही है। तो बड़ा अच्छा फील होता था। और वो मेरी बुक जब तक कंप्लीट हुई उसके बाद ही उसका बर्थ हुआ, और जिस दिन उसका जन्म हुआ, अ, उस दिन पूर्णमासी ही थी, तो बड़ा अच्छा लगा, अ, क्योंकि वो जर्नी बहुत खूबसूरत थी। मैंने बहुत सारे ऐसे एक्सपीरियंस किए अपने बेबी के साथ कि उसे क्या पसंद है, क्या वो कहना चाहती है, उसका और बड़ी बिटिया का रिलेशन वूम से ही एक बहुत ही डिफरेंट था। वो जैसे वो एकदम मैच्योर एक बड़ी बहन की तरीके से हो गई, इतनी केयर, हर सर्कमस्टेंसेस को एक्सेप्ट करना जो भी है, और उसको इतना प्यार से कि हाँ वो आई, तो उसको अंदर कोई जेलसी नहीं थी, एक पूरा पूरा एक प्यार वो उसके और उसके बीच में सिर्फ साढ़े चार साल का डिफरेंस है, लेकिन इतना प्यार, वरना नॉर्मली मैंने अपने फ्रेंड्स में और वो सुना कि इतनी छोटी एज में बच्चों में जेलसी होती है कि मम्मा चल, अ, शेयर कर रही हैं अपना प्यार। लेकिन मेरी बेटी के अंदर कुछ भी नहीं था, उसने पूरी तरीके से उसको एक्सेप्ट किया। तो वो यही था कि बहुत कई बार मैं अकेले ही ध्यान करती थी, कई बार होता था कि वो भी बैठती थी, बड़ी बिटिया भी, हम लोग खेलते थे तो वो वो ऐसे करती थी कि मम्मी बेबी भी खेल रहा है, मैं भी खेल रही हूँ, आप भी खेल रहे हो, हम तीनों खेल रहे हैं। तो जो स्टोरीज़ मैं पढ़ा करती थी बुक्स में, तो कई बार हम वही प्ले की तरह खेलते थे। तो मैं फील करती थी अंदर से एक अलग ही फीलिंग कि उसके साथ मेरा एक बॉन्ड बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। और उसी बुक के थ्रू मुझे मैसेज भी फील हुआ कि बॉय और गर्ल के बीच का डिफरेंस, कि एक बेटा क्या होता है और बेटी क्या होती है। तो उस बुक में इतनी खूबसूरती से बताया कि हम फिजिकल फॉर्म में एक बेटा और बेटी का डिफरेंस समझते हैं, लेकिन वहाँ पे ऐसा एक्चुअली में नहीं है। बेटे का अर्थ सिर्फ इतना होता है जहाँ पे प्रेम हो और केयर हो, वो बेटा है। वो फिजिकल फॉर्म में फीमेल भी हो सकती है, मेल भी हो सकता है। तो मेरे अंदर शायद कहीं ना कहीं एक सीड था कि बेटी है तो एक बेटा हो जाए, फैमिली पूरी हो जाएगी, तो वो भी वहाँ पे ब्रेक डाउन हो गया। और बहुत ही खूबसूरती से जब वो आई हमारे जीवन में तो बिल्कुल एक एंजल की तरह ही फील हुई। एक इतनी खूबसूरत, इतना इतना एक अलग ही फील, एक कनेक्शन फील किया मैंने उसके साथ। और बहुत कुछ सिखाया उसने मेरे को, क्योंकि उसके टाइम पे इतना ध्यान किया मैंने कि मेरे दिमाग में एक जुनून था कि बस ध्यान ही ध्यान जीवन में, काम करो ध्यान करो, काम करो ध्यान करो। तो वो रोती थी, वो मुझे करने नहीं देती थी। जब वो बड़ी धीरे धीरे बड़ी हुई तो मेरे को इरिटेशन भी होती थी कि ये मुझे ध्यान क्यों नहीं करने देती। तो सर हमेशा सिखाते हैं, तो मैं पत्री सर एक बार सर की ही क्लास में सेंटर आए तो सर ने ही समझाया कि माँ का पहला ध्यान उसका बच्चा है। जब अगर माँ बच्चे को छोड़कर ध्यान कर रही है तो वो ध्यान ध्यान नहीं है। तो आप बच्चा रो रहा है, आप ध्यान कर रहे हो, बच्चे के साथ समय बिताओगे तो भी ऊर्जा मिलेगी। तो जब सर ये अपना बता रहे थे तब मेरा वो चीज़ शैटर हुई कि नहीं, मैं क्या कर रही हूँ, वो रो रही है, वो कुछ भी कर रही है। गुस्सा आता था तो इतनी छोटी सी थी, मैं उसे थप्पड़ भी लगाती हूँ कि मेरे को बहुत, मैं हाइपर हो जाती थी कि मुझे इसके लिए कोई रोकेगा नहीं, कुछ भी हो जाए मेरे को इसके लिए नहीं रोकेगा। तो मैं बहुत जैसे एडिक्टेड हो जाते हैं वो, वो वाली सिचुएशन क्रिएट होने लगी थी। उसने उस चीज़ से मुझे बाहर लाने में बहुत हेल्प करी कि एडिक्शन नहीं, बैलेंस होना चाहिए फैमिली और अध्यात्म में। जो मिडल पाथ सर कहते हैं, वो मेरी छोटी बेटिया ने मुझे सिखाया कि बड़ी बेटिया ने हर चीज़ के लिए सरेंडर, जो मम्मा को चाहिए वो करो आप, और छोटी बेटी ने बैलेंस करना सिखाया, नहीं क्यों करो आप, आपको सीखना है। तो वो जिद करती थी और उसकी जिद फिर धीरे धीरे ये हुआ कि उसके साथ समय बिताया, पूरा हंड्रेड परसेंट डिवोट हुई तो अंदर से वो जो ना करने की वो होती थी, तो उसके लिए मैंने मैनेजमेंट सीखा कि सुबह जल्दी उठो या रात को करो, उसके वो अनरेस्ट हो ऐसे टाइम पे नहीं करना, तो वो छोड़ दिया। आज वही है, मम्मी मेडिटेट भी करती हूँ, सब कुछ करती हूँ, वो कभी क्वेश्चन रेज नहीं करती, कभी आके परेशान नहीं करती है, ठीक है मम्मा कर रही हैं तो और अरेंज कर देती है कि हाँ मम्मा को करना है, अब वही बिटिया है आज। लेकिन उसने बहुत बड़ा लेसन की नहीं, हर चीज़ को बैलेंस करके चलना चाहिए।
जी। अच्छा विदुषी जी, जैसे कि आपने बोला कि आपने बुक पढ़ी, तो मैं चाहती हूँ कि अगर आप एक आधी बुक का हमें नाम बता दीजिए ताकि हमारे दर्शक भी इस चीज़ को समझ पाए कि कौन सी बुक आपने पढ़ी।
जो मैंने बुक पढ़ी थी उस समय हिमालय का समर्पण योग, श्री शिव कृपानंद जी की वो ऑटोबायोग्राफी थी। एक जर्नी आत्मा को जानने की, उस तक पहुंचने की, संतों की क्या होती है, उन्होंने कैसे कैसे एक फैमिली लाइफ से कैसे वो आए और वापस अपनी फैमिली लाइफ में गए और उस फैमिली लाइफ में जीते हुए उन्होंने आगे किया। तो वो उस फर्स्ट पार्ट में उन्होंने अपनी जर्नी पूरी बताई थी कि कैसे उनकी वाइफ ने सपोर्ट किया उन्हें। तो वो उस चीज़ ने मुझे अपने और अपने हस्बैंड के बीच का बैलेंस करना भी सिखाया कि कैसे एक पत्नी का रोल होता है अपने हस्बैंड की लाइफ में। उसकी अगर आपको कोई चीज़ समझ में आ रही है आत्मा के स्तर पर, तो आप कैसे अपने पार्टनर को समझा सकते हो। तो और साथ ही साथ अपने आप उसमें बच्चों का कुछ ज़्यादा था नहीं, लेकिन फिर भी मुझे बहुत कुछ समझ में आया अपने बच्चों को देने के लिए। बहुत सारी स्टोरीज़ कर्मा से रिलेटेड क्या होती है, तो मैं अपनी बिटिया को सुनाया करती थी। जब वो अपने इंसिडेंट्स बताया, उसमें उस पूरी बुक में उन्होंने छोटे-छोटे इंसिडेंट्स बताए हैं अपनी जर्नी के, तो वो इंसिडेंट्स की स्टोरी सुनाया करती थी बड़ी बिटिया को। तो उस वो बहुत अच्छे से ग्रास्प करती थी और छोटी बिटिया ने भी ग्रास्प किया और उसकी झलक मुझे आज नज़र आती है। जब वो कभी-कभी बोल जाती है ऐसी बातें तो लगता है कि संस्कार वूम से आते हैं।
हम्म। बूम से आते। विदुषी जी, ये बहुत अच्छी एक समाज के लिए भी बहुत अच्छी आदत है और हमें अभी समझ आ रही है कि patriji क्यों कहते हैं कि हमें किताबें पढ़ पढ़नी चाहिए, और क्योंकि वो अपनी छाप आत्मा के स्तर पर छोड़ जाते हैं, कॉन्शियस लेवल पे हमें चीज़ें समझ आ जाती हैं।
पढ़नी चाहिए।
तो एक जब हम एक नए बच्चे को समाज में ला रहे हैं तो जो आपकी बिटिया ने आपको सिखाया, जिस माध्यम से सिखाया कि हमेशा कोशिश ये रहनी चाहिए, हम स्त्री रूप में हैं तो हमें अपना धर्म पता होना चाहिए कि क्या हमारा धर्म है। हमें पति के रूप में भी पति को उसके जो हमारे काम हैं वो हमें पूरे करने चाहिए, और जो बच्चों के रूप में है वो भी काम हमें बच्चों के भी संस्कार देने में सबसे बड़ी चीज़ जो देने के लिए आई वो प्यार है, ठीक है। तो चाहे आप पुस्तकों के माध्यम से उनको दे रहे थे, चाहे अपने बिहेवियर के माध्यम से दे रहे थे, बट आपने दोनों चीज़ों में बैलेंस करके अंडरस्टैंडिंग करी। तो ये भी एक चीज़ होगी कि हमें एक नई परिस्थिति भी क्या-क्या सिखाती है। तो हमारा ये जो सबसे बड़ा बैलेंस करने का तरीका है और हमेशा सीखते रहने का तरीका है, ये बहुत अच्छा है लाइफ में, तभी हमारी जो आत्मा है इवॉल्व होती चली जाती है। तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका। अब समय की थोड़ी सी अभाव है, हम आपसे पुनः मिलेंगे अगले Episode में। अब तक हमने आपसे बहुत कुछ पाया, बहुत कुछ सुना। आज्ञा चाहते हैं अगले Episode के लिए।
Thank you. धन्यवाद।
धन्यवाद आपका, बहुत बहुत शुक्रिया। दर्शकों, जैसा कि अभी तक हमने सुना, विदुषी जी की जो भी यात्रा हमने देखी कि जीवन के अंदर हमेशा सीखने का जो एक क्रम है वो हमेशा बनाए रखिए, हमेशा आगे बढ़ते रहिए और मेहनत करते रहिए, क्योंकि जब हम मेहनत करते हैं तो कहीं ना कहीं वो हमारे जीवन में आगे जाके फलीभूत होता है। और जीवन के अंदर में एक जो लास्ट में हमने सुना कि जो धर्म है, आप किसी रूप में हैं, स्त्री रूप में हैं तो स्त्री धर्म को पूरा निभाएं, आप पुरुष रूप में हैं तो पुरुष रूप का पूरा धर्म निभाएं, और संसार में रहते हुए निर्वाण की और आगे बढ़ते चले जाएं। तो अभी तो इतना ही, अभी बहुत कुछ है उनके पास कि कैसे उन्होंने अपनी फिजिकल हीलिंग्स को, मतलब उनके फिजिकल चैलेंजेस भी जो हैं ध्यान के माध्यम से कैसे उन्होंने उसको समझा और आगे कैसे उनको भी ठीक किया। तो बने रहिए हमारे साथ Aatma Ki Yatra में। अगली बार हम पुनः मिलेंगे विदुषी जी से, तब तक के लिए आज्ञा चाहते हैं। धन्यवाद आप सबका।
साउथ में तो बहुत सुना है वेजिटेरियन रैली सर निकालते हैं, निकालनी चाहिए। दिल्ली में कभी एक्सपीरियंस हमारे सामने नहीं हुआ, हमने नहीं किया था। फर्स्ट टाइम था। अ, कैसे निकालनी चाहिए, उससे आप के अंदर एक अलग ही ऊर्जा को महसूस किया कि सब कुछ मैनेज करना, और एक्चुअली मैं मैनेज भी नहीं किया। मैं गलत है ये कहना कि हम दोनों ने कुछ किया, हमने सिर्फ एक इंटेंशन डाली और अपनी इंटेंशन को सबको बताया और सब जुड़ गए, सब आए, इतनी खूबसूरत हुई, बच्चे भी थे, स्कूल, अ, की सपोर्ट हमें मिली। हमने सिर्फ मन में एक ये मैं कह सकती हूँ कि संकल्प, यस, हाँ आपने सही कहा कि संकल्प हमने बस रखा हम दोनों ने कि हमें शाकाहारी रैली निकालनी है और सब चीज़ें अपने आप हो गई, बस हमने संकल्प किया।
संकल्प ही था।
pmc hindi बदले जीवन बदले जीवन घर घर में सत्य का दर्शन सत्य दर्शन।